अश्हद अल्लाइलह इलालाहु वहदहु लाशिरीकलहु। वच्छद अन्ना मुहंबदन अब्दोहु रसुल। आमवात पौजू बिल्लह मिन शैतौनि रर्जीम। बिस्मिल्लाहुर्मानिर्रहिम। कुरान पाक को जानने का क्या त्रीका है। और इमान को जानने का क्या तरीका है इसका जवाब और इसकी तफसिर कुरान पाक में देखते हैं खातिन हजरात आज मैंने अपने बेयान के लिए जिन आयात का इंतखाब किया है इन आयात में अल्लह ताला ने कुरान पाक को पहले रूह कहा है और फिर कुरान पाक को रोशनी कहा है खातिन हजरात कुरान पाक तब तक हमारे लिए एक रोशनी की तरह रहेगा जब तक हम इसको अर्बी में बढ़ेंगे जब हम कुरान पाक को अर्दू में समझेंगे तो कुरान पाक हमारे लिए रोशनी की तरह हो जाएगा ने कभी रोख को दिखा है तो आप कहेंगे कि नहीं हमने कभी नहीं देखा और अगर मैं आप से सवाल करूं कि क्या आपने कभी रोशनी को देखा है तो आपका जवाब होगा कि हाँ हमने रोशनी को देखा है खातिर जब हम कुराने पाक को अरबी में पढ़ेंगे तो कुराने पाक हमारे लिए एक रूह की तरह रहेगा यानि हम कभी कुराने पाक की हदायत को समझ नहीं सकेंगे अगर हम कुराने पाक को उर्दू में समझेंगे तो हम कुराने पाक की रोशनी में आ जाएंगे और हम कुराने पाक से हदायत को जान लेंगे हाथी नजरात आएं कुराने पाक की तरफ चलते हैं और कुराने पाक में ये आयात देखते हैं सुरह शुरह आयात 52-53 पारा नमबर पचीस और इस तरह हमने अपने हुकम से एक रूह आप सलिल्लाहु अलेही वालेही सलम की तरफ वही की इस से पहले आप नहीं जानते थे किताब क्या होती है और इमान क्या होता है लेकिन हमने इस रूह को रोशनी बना दिया और इसके जरीए हम अपने गुलामों में से जिसे चाहते हैं हदायत देते हैं और बेशक आप सलिल्लाहु अलेही वालेही सलम सीधे रास्ते की तरफ हदायत करते हैं अल्ह ताला के रास्ते की तरफ हदायत करते हैं जो जमीन और आस्मानों की तमाम चीजों का मालिक है खबरदार रहो तमाम मामलात उसी की तरफ लोटते हैं खातिन अजरात आपने सुरे शूरा की आयात 52 ता 53 तक का तरजमा सुना आपने देखा के इन आयात में आल्ह ताला आमान और किताब का मतलब समझा रहे हैं और हमें आमान और अपनी किताब सिखा रहे हैं इसके लिए आल्ह ताला रसूल से लिए की मिसाल भी दे रहे हैं कि कुरान पाक नाजल होने से पहले रसूल से अशलम ना इमान के बारे में जानते थे ना किताब यानि कुरान पाक के बारे में जानते थे अल्ला ताला ने इस कुरान पाक को रोशनी बना दिया जिसकी वज़ा से रसूल से अशलम ने इमान और कुरान को समझा खाथे नाजरात् leaning पाक क्यामत तक आने वाले लोगों के लिए अल्हा ताला की वो रोशनी है कि इस रोशनी के बगिए हम ना एमान को समझाते हैं और ना खाथे नाज़न को जान सकते हैं खाथे नाजरात जब हम 오른 li skiing को अर्दूत्वे समझेंगे तो हम قرآن पाकी रूशनी में आ जाएंगे अल्ला तल्माते हैं कि हम अपने खुलामों में से जिसे चाहते हैं इस कुरान के जरी हदायत देते हैं फिर आल्ला तल्माते हैं कि बेशक यानि इसमें कोई शक नहीं है कि रसूल सेल सेलम सीधे रास्ते की तरफ हदायत करते हैं यानि सिराति मुस्तकीम की तरफ हदायत करते हैं उस अल्ह ताला के रास्ते की तरफ हदायत करते हैं जो जमीन और आस्मानों की तमाम मुझूदात का मालिक है खादी नजरात इन आयात से थाबत हुआ किरॉअन पाक विजाते खुद अलह के बातों के डिक्शिन्रिए है हम करण पाक नाजल करने के मकसद को सिर्फ करण पाक की रोशनी में ही समझ सकते हैं और एमान को भी पाक की रोशनी में ही सीख सकते हैं खातिन अजरात आपने दिखा कि अल्ला ताला फर्माते हैं कि बेशक रसूल से लिए रास्ते की तरफ हदायत कर रहे हैं यानि सीरात मुस्तकीम की तरफ हदायत कर रहे हैं उस अल्ला ताला के रास्ते की तरफ हदायत कर रहे हैं जो जमीन और आसमनों की तमाम चीजों का मालिक है खातिन अजरात आपने देखा कि आला ताला कह रहे हैं कि रसूल से लिस्लम ने हमारी रहनुमाई कुरान पाक के जरीए की है खातिन अजरात लोगों ने रसूल से लिस्लम की रहनुमाई यानी हदायत की मुखालिफत कर दी है रसूल से लिए रहनमाई की रहनमाई की रहनमाई की रहनमाई में चल पड़े है फिरकापरस्तो को कुरान पाक में काफर कहा गया है मुश्रिक कहा गया है जालिम कहा गया है मुर्तद कहा गया है और मुनाफ़क कहा गया है खातिर अजराद हम ऐसे लोगों के अतात कर रहे हैं जिनका ठिकाना जहन्म है जिन्हों ने तश्रीकी आड़ में कुरान पाक को जुटलाया है हम सीधे रास्ते की हदाद फिर किस तरह हासिल कर सकते थे क्योंके हम तो उन लोगों के पीछे चल पड़े जिन्हों ने अल्लह ताला की नाफर्मानी करके फिरके बनाए और मुख्तलिफ दीन बना लिए एमान और कुरान पाक की तालिमात तो कुरान पाक के अंदर मौजूद है हमें बाहर से कैसे पता चलना था इस तरह हम फिरका परस्तों की अतात करने लगे और कुरान पाक की रोशनी से दूर हो गए इस तरह हम हदयत ना पा सके और फिरका परस्तों की अतात करके कुरान पाक के मताबक काफर बन गए मुश्रिक बन गए, मुर्तद बन गए, मुनाफ़क बन गए और जालिम बन गए क्यूंके हम कुरान पाक से सिराति मुस्तकीम की हदायत हासिल ना कर सके है हम लोग जो कुरान पाक को बगैर समझे पार रहे हैं हम इमान को कैसे समझेंगे कुरान पाक नाजिल होने के मकसद को कैसे समझेंगे हमें कुरान पाक की रोशनी कैसे मिलेगी हमें हदायत कैसे मिलेगी हमें सिरात मुस्तकीम की हदायत कैसे मिलेगी हाती नजरात आएं आज से फिरकाप रस्ती से तौबा करते हैं और कुरान पाक को उर्दू में समझते हैं ताके कुराने पाक हमारे लिए रूह ना रहे बलके हमारे लिए रोशनी बन जाए ताके हम ठोकरे ना खाते फिरे और हमें हर चीज साफ साफ दिखाई देने लगे खौतिर हज़रात आएं कुराने पाक को उर्दु में समझते हैं ताके कुराने पाक हमारे लिए रूह ना रहे याद रहे कि अगर आप सो साल भी कुराने पाक को आराभी में पढ़ते रहे तो कुराने पाक आपके लिए एक रूह की तरह ही रहेगा और आप कभी भी कुराने पाक को समझना सकेंगे आएं कुराण पाक को उर्दू में समझते हैं ताके हम कुराण पाक से रोशनी सोरी कुराण पाक की रोशनी में हदयत हासिल कर लें वो हदयत जिस सीधे रास्ते की तरफ रसूर स्रेशलम ने हमें बुलाया है आमें यार्ब लालमीन